Hi guys, my name is Chandra Shekhar Barola और मेरा नंबर है 9899123008। और हम पढ़ रहे थे डिज़ास्टर रिकवरी प्लान। DRP में हम स्टार्ट हो गए थे डेवलपमेंट ऑफ कंटिजेंसी प्लान या कंटिजेंसी डेवलपमेंट प्लान का डेवलपमेंट के बारे में हम पढ़ रहे थे। और हमने कंपोनेंट्स पढ़ा था प्लान के और विभिन्न टाइप के प्लान के बारे में पढ़ रहे थे। अब हम पढ़ेंगे Insurance के बारे में। ये हमारी स्टडी में कई टाइप के Insurance दे रखे हैं और वो Insurance ऐसा लगता है कि स्टैंडर्ड यूएस या वेस्टर्न कंट्रीज़ के जो Insurance होते हैं वो उठा के यहाँ पर रख दिए गए हैं। एक्चुअली हमारी Insurance मार्केट उतनी प्रोफेशनल नहीं हुई है, क्योंकि ऐसा है कि हमारे वहाँ गवर्नमेंट एक कुछ समय पहले तक एक ही Insurance था, life insurance corporation of India life में, और पर्सनल Insurance में भी बहुत ज़्यादा Insurance नहीं थे। मतलब एक्सीडेंटल पर्सनल Insurance के लिए भी बहुत ज़्यादा Insurance नहीं थे। प्राइवेट कंपनी थी तो डीपनिंग ऑफ मार्केट नहीं थी, Insurance मार्केट की डीपनिंग नहीं थी। तो इसलिए जो हमें Insurance के टाइप हमारी स्टडी में दिए हुए हैं वो सूटेड हैं वेस्टर्न कंट्री के Insurance टाइप से, क्योंकि वहाँ पर market in insurance tailor made insurance policies होती हैं, हर सिचुएशन के लिए स्पेसिफिक Insurance पॉलिसी होती है और वो Insurance पॉलिसी हमें इसमें दी हुई है। हम मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जैसे फॉर एग्जांपल कई कंपनीज़ हैं, उसमें क्या है कि जैसे फॉर एग्जांपल IBM या पर्टिकुलर कंपनीज़ हैं, वो इंडिया में एक पर्टिकुलर Insurance के लिए बोलती हैं। तो जब उस Insurance की हम Insurance कंपनी के से बात करते हैं तो वो Insurance कंपनी कहती है कि ये टेलर मेड Insurance पॉलिसी बनानी पड़ेगी और इसके लिए फिर ऐसा है कि उनको अपने हेडक्वार्टर से स्पेसिफिक सेल वहाँ पर होगा, उससे बात करनी पड़ेगी और ये तब उन्हें स्पेसिफिक Insurance पॉलिसी आपको मिल पाएगी इंडिया में। लेकिन फिर भी एक सारी टाइप की Insurance पॉलिसी के बारे में पढ़ लेते हैं। कुछ Insurance पॉलिसी इंडिया में अवेलेबल है, कुछ नहीं अवेलेबल है। जो नहीं अवेलेबल है वो tailor made insurance policy available हो जाती है। अगर मार्केट में आप उसकी प्रीमियम थोड़ा सा ज़्यादा बोल लेते हैं और जो है और आप उन पॉलिसीज़ को as a business contingency plan के रूप में रख सकते हो। तो बिजनेस कंटिजेंसी प्लान में अगर आप Insurance रख रहे हो और Insurance पर लीन कर रहे हो तो इसका मतलब कंटिजेंसी प्लान उतना पावरफुल नहीं है। Insurance लास्ट रिजॉर्ट होना चाहिए। Insurance है लेकिन उसमें लीनिंग उतनी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी लीनिंग उसमें ज़्यादा है Insurance में तो इसका मतलब आपके BCP powerful BCP नहीं है। और जितनी वीक BCP होगी, बिजनेस कंटिजेंसी प्लानिंग जितनी वीक होगी, उतना Insurance में कम आप जितना पावरफुल बीसीपी होगी उतनी कम Insurance लोगे और जितनी वीक बीसीपी होगी उतना ज़्यादा Insurance ले लेना चाहिए। तो कई बार क्या होता है कि जो छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वहाँ पर एक इफेक्टिव बिजनेस कंटिन्यूटी प्लानिंग नहीं होता है, कंटिजेंसी प्लानिंग नहीं होता है, बिजनेस कंटिन्यूटी प्लानिंग नहीं हो पाता है। तो वहाँ पर बीसीपी या बिजनेस कंटिन्यूटी प्लानिंग चूँकि नहीं है, इसलिए आपको क्या करना पड़ता है, वहाँ पर Insurance का सहारा लेना पड़ता है। तो और कई एरियाज ऐसे होते हैं वहाँ पर रीजनेबल स्ट्रेटेजी अवेलेबल नहीं होती है, तो Insurance कवरेज ही एक स्ट्रेटेजी है जो कंपनी को फाइनेंशियली वायबल रख सके उस केस में। यानी कि दो केस हैं, एक तो छोटा ऑर्गेनाइजेशन है, वो ग्रो कर रहा है, धीरे धीरे ग्रो कर रहा है, तो वो पहले जब कुछ थोड़ा लायक हो जाता है तो वो कहता है कि Insurance ले लिया जाए। जब वो बढ़ जाता है तो फिर वो एक इफेक्टिव बीसीपी प्लान बनाता है। पहले वो डीआरपी बनाता है, फिर बहुत सारी डीआरपीज बनती हैं, फिर बीसीपी बनती है, बिजनेस कंटिन्यूटी प्लानिंग बनती है। तो या फिर अगर एक अच्छा सा ऑर्गेनाइजेशन है, एक प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है और वहाँ पर किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए रीजनेबल स्ट्रेटेजी अवेलेबल नहीं है, तो वहाँ पर आप Insurance का यूज़ कर सकते हो। इसके बावजूद आपको एक मिनिमम अमाउंट ऑफ Insurance ले लेना चाहिए, not as business contingency plan को की तरीके से, बल्कि बिजनेस कंटिजेंसी प्लान के लास्ट रिजॉर्ट के रूप में आपको Insurance ले लेना चाहिए। तो हमारी स्टडी ये बोलती है कि Insurance को हम एट बेस्ट ये कह सकते हैं कि सप्लीमेंट है। अगर आपके पास कंपनी के पास properly tested business continuity plan है तो Insurance एक सप्लीमेंट है और होना भी ऐसा ही चाहिए। एट बेस्ट Insurance जो है सप्लीमेंट है properly tested business continuity plan अगर आपके पास है तो वो उसका एक सप्लीमेंट के रूप में काम करता है। तो कौन कौन सी टाइप की Insurance कवरेज अवेलेबल होगी? सबसे पहली है इक्विपमेंट एंड फैसिलिटी Insurance. जो सबसे पहला हमें दिया हो गया है इक्विपमेंट और फैसिलिटी Insurance, या आप प्रॉपर्टी Insurance कह सकते हो। अगर किसी प्रॉपर्टी को कोई डैमेज हो गया, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी इक्विपमेंट को डैमेज हो गया, फैसिलिटीज़ को डैमेज हो गया, तो हम उसमें एक Insurance पॉलिसी ले सकते हैं, उसको इक्विपमेंट और फैसिलिटी Insurance कहा जा सकता है। तो Insurance जब हम लेंगे इक्विपमेंट और फैसिलिटी Insurance, तो एक चीज़ बहुत as an information system auditor हम क्या करेंगे, हम उसका कॉन्ट्रैक्ट देखेंगे। हम ये देखेंगे कि अगर मान लिया सपोज इक्विपमेंट और फैसिलिटी डैमेज हो गई तो क्या हमें न्यू इक्विपमेंट मिलेगा? कई बार क्या होता है, क्लॉज उसमें होता है, Insurance पॉलिसी में ये होता है कि इंश्योरर कहता है कि जो कंपनी Insurance कर रही होती है वो उसको इंश्योरर कहते हैं। इंश्योरर के जो है वो कहता है कि हम इक्विपमेंट को रिप्लेस करेंगे लाइक काइंड एंड क्वालिटी से, यानी जिस जो काइंड और क्वालिटी का होगा इक्विपमेंट उससे रिप्लेस करेंगे। अगर मान लीजिए सपोज 2 साल पुराना इक्विपमेंट है तो उनके पास कोई पुराना इक्विपमेंट पड़ा है, साल भर पुराना इक्विपमेंट पड़ा है, वो हमें वो साल भर पुराना इक्विपमेंट दे देंगे। तो वहाँ पर क्या है, डैमेज्ड इक्विपमेंट को नए इक्विपमेंट से आपने रिप्लेस नहीं किया। और कई बार आप नए इक्विपमेंट रिप्लेस नहीं करोगे, पुराना इक्विपमेंट पुराना होता है, कई बार क्या होता है उसमें प्रॉब्लम्स होती हैं। तो ये पर्टिकुलर चीज़ आप देखोगे तो ये सबसे पहला इक्विपमेंट क्या है, इक्विपमेंट, सबसे पहला Insurance क्या है, इक्विपमेंट और फैसिलिटी Insurance. बेसिकली इक्विपमेंट और फैसिलिटी Insurance क्या है, प्रॉपर्टी का Insurance, इंफॉर्मेशन IS equipments का Insurance, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी इक्विपमेंट्स और फैसिलिटीज़ का Insurance. और आई इंफॉर्मेशन सिस्टम ऑडिटर क्या करेगा, पॉलिसी रिव्यू करेगा इसके रिगार्डिंग वो है कि नहीं है, और वो देखेगा कि उस पॉलिसी के अनुसार Insurance ले लिया गया है कि नहीं ले लिया गया, उतने अमाउंट का लिया गया है कि नहीं लिया गया। उसके बाद वो देखेगा कि इक्विपमेंट जो है वो रिप्लेस किया गया है कि नहीं किया गया, और रिप्लेस किया गया नए से किया गया है कि नहीं किया गया, अगर मान लीजिए कोई डैमेज हुआ है, और अगर डैमेज नहीं हुई तो वो एग्रीमेंट में देख लेगा कि भाई न्यू से इक्विपमेंट रिप्लेस किया जाएगा, लाइक या लाइक काइंड और क्वालिटी से किया जाएगा। लाइक काइंड और क्वालिटी से किया जाएगा तो पुराना इक्विपमेंट भी दिया जा सकता है। दूसरा business interruption insurance है। बिजनेस इंटरप्शन Insurance या इनकम Insurance कह सकते हैं आप इसे। तो कंपनी को इंटरप्शन के टाइम पर एक लॉस होगा, प्रॉफिट का लॉस होगा, तो कंपनी जो है एक डायरेक्ट लॉस जो सफ़र करती है उसको इंश्योर्ड किया जाता है। अगर बिजनेस इंटरप्शन Insurance है तो इसका मतलब इनकम Insurance है, तो इसको बिजनेस इंटरप्शन Insurance भी कहा जाता है या बिजनेस इनकम Insurance भी कहा जाता है। इंटरप्शन या इनकम, इंटरप्शन हुआ तो इनकम का लॉस हो गया, तो बिजनेस इंटरप्शन Insurance या बिजनेस इनकम Insurance कहा जाता है। तो ये बेसिकली क्या किसको कवर करता है, लॉस ऑफ प्रॉफिट। डिजास्टर में डाउन टाइम हो जाता है, कई बार क्या होता है बिजनेस में डाउन टाइम होता है, तो डाउन टाइम में होता है तो प्रॉफिट का लॉस हो जाता है। तो कई बार क्या होता है कि मान लीजिए बड़ा आप ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं, तो जितने पीरियड में आप ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं तो कुछ कंटिन्यूइंग एक्सपेंसेस आपको पे ऑफ करने पड़ेंगे, वो भी कवर होते हैं इसमें। जैसे फॉर एग्जांपल आप कंटिन्यू कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, आपने एक फैसिलिटी दी हुई है, उसके मालिक को कोई मतलब नहीं, उसका एक खर्चा जा रहा है, तो उसका उस लॉस की ये कवरेज करता है। तो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये बिजनेस इंटरप्शन Insurance एक कॉन्टिजेंट कवरेज है।
दूसरा, ये कॉन्सिक्वेंशियल लॉस देखता है। कॉन्सिक्वेंशियल लॉस मतलब जो प्रॉपर्टी से लॉस जो है, तो इसमें क्या है कि जो मान लीजिए सपोज एक इक्विपमेंट है, इक्विपमेंट का Insurance होना बहुत ज़रूरी है। अगर इक्विपमेंट की वजह से लॉस हुआ, इंश्योर्ड इक्विपमेंट की वजह से लॉस हुआ, तो पैसा मिलेगा। अगर मान लीजिए सपोज बिजनेस इंटरप्शन Insurance सारे इक्विपमेंट का आप ले रहे हो, तो फिर कंपनी को जो भी प्रॉफिट का लॉस है जब उसमें पैसा, उतने का पैसा मिल जाएगा। लेकिन थोड़ी देर के लिए ये समझ लीजिए आपने कोई 10 इक्विपमेंट के लॉस का, 10 इक्विपमेंट का बिजनेस इंटरप्शन Insurance लिया है, लेकिन वो 10 इक्विपमेंट तो सही चल रहे हैं, डिज़ास्टर कहीं और स्ट्रक कर गया, तो Insurance कंपनी लॉस के लिए लायबल नहीं होगी। Insurance कंपनी लॉस के लिए तभी लायबल होगी जब वो पर्टिकुलर एसेट्स जिन पर Insurance लिया गया है, बिजनेस इंटरप्शन Insurance लिया गया है या बिजनेस इनकम Insurance लिया जाए, उनको डैमेज होगी, उनको प्रॉब्लम होगी। तो कॉन्सिक्वेंशियल लॉस है ये, मतलब डायरेक्ट लॉस है ये, डायरेक्ट लॉस या डैमेज प्रॉपर्टी को होना चाहिए, और फिर उसके बाद जो है आपको बिजनेस इंटरप्शन Insurance मिलेगा या बिजनेस इनकम Insurance मिलेगा। दूसरा है extra expenses insurance. Extra expenses insurance एक बड़ा एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट एड ऑन है प्रॉपर्टी कवरेज में। असल में क्या होता है कि अगर मान लिया सपोज आपका डिज़ास्टर स्ट्रक कर दिया और आपने क्या किया, आपके इनकम का लॉस हो गया, तो आपने बिजनेस इनकम लॉस या बिजनेस इंटरप्शन Insurance क्लेम कर लिया। लेकिन अगर मालूम पड़ा अगर आपको फैसिलिटी में काम रोकना पड़ा और दूसरी फैसिलिटी हायर करनी पड़ी और वहाँ पर स्पेस में आपको रिपेयर करना पड़ा, तो वो स्पेस की एक्स्ट्रा कॉस्ट आपको लग गई। उस एक स्पेस की एक्स्ट्रा कॉस्ट का Insurance एक्स्ट्रा एक्सपेंस Insurance है। यानी कि जो प्रॉफिट लॉस हुआ, प्रॉफिट मालूम पड़ा जो प्रॉफिट आप कमाते, मालूम पड़ा अगर 30 दिन में, अगर मान लीजिए सपोज हर दिन में आप 1 लाख रुपया कमाते हो और 30 दिन में 30 लाख रुपया कमाते हो और 30 लाख रुपए का लॉस हो गया आपको, प्रॉफिट का लॉस हुआ। लेकिन जो एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस बियर की वो बिजनेस इंटरप्शन Insurance कवर नहीं करेगा, उसके लिए एक्स्ट्रा एक्सपेंस Insurance करना पड़ेगा। यानी कि एक फैसिलिटी जहाँ पर आप एक्स्ट्रा यूज़ कर रहे हो, अगर मान लीजिए सपोज एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी यूज़ कर रहे हो और वहाँ पर चीज़ों को ठीक कर रहे हो, वहाँ पर या आपके हेड ऑफिस में कोई डिज़ास्टर स्ट्रक कर गया और फिर क्या है कि आपने एक पर्टिकुलर दूसरी साइट ले ली और वहाँ पर आप हेड ऑफिस का काम चला रहे हो कुछ दिन के लिए और वो 2 महीने तक काम चला, तो 2 महीने तक वो जो उसका रेंट है वो एक्स्ट्रा एक्सपेंस Insurance में काउंट किया जाएगा। तो एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है और ये एड ऑन है प्रॉपर्टी कवरेज के लिए। और बिजनेस इंटरप्शन Insurance से डिफरेंट है, क्योंकि बिजनेस इंटरप्शन Insurance जो फोरगोन इनकम का Insurance है उसको देखेगा। एक्स्ट्रा एक्सपेंस Insurance उस एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस को रीइम्बर्स करेगा जो बिजनेस के सस्पेंशन की वजह से हुए हैं। तो बेसिकली जो आपने एक्स्ट्रा रेंट दिया है उस सब चीज़ को ये कवर कर लेगा। उसके बाद professional liability error and omission insurance है। प्रोफेशनल लाइबिलिटी Insurance या एरर एंड ओमिशन कवरेज दोनों एक चीज़ है। एरर एंड ओमिशन कवरेज आप कह सकते हैं या प्रोफेशनल लाइबिलिटी Insurance कह सकते हैं। तो प्रोफेशनल लाइबिलिटी Insurance जो है प्रोफेशनल नेग्लिजेंस में यूज़ किया जाता है ज़्यादातर। तो अगर मान लिया सपोज़ ये कंपनी है और उसमें कोई क्लेम आ गया आपका नेग्लिजेंस की वजह से, एरर्स की वजह से, ओमिशंस की वजह से, रॉन्गफुल एक्ट्स की वजह से, मतलब ड्यूटी परफॉर्म हो रही है और इन सब की वजह से, तो इन सबको ये कवर करता है। मेल प्रैक्टिसेस, एरर्स और ओमिशंस की वजह से लॉस कवर करता है। यानी कि एक पर्टिकुलर कंपनी है, दूसरी कंपनी है, पर्टिकुलरली आउटसोर्सिंग कंपनी में होता है कि आप अपना बंदा दूसरी कंपनी में भेज रहे हो, आउटसोर्स कर रहे हो, तो आउटसोर्सिंग कंपनी को कई बार प्रोफेशनल लाइबिलिटी Insurance लेनी पड़ती है। वेस्टर्न कंट्रीज़ में बहुत होता है, इंडिया में कोशिश की जा रही है, लेकिन इंडियन आउटसोर्सिंग कंपनीज में अभी ये नहीं आया। लेकिन प्रोफेशनल लाइबिलिटी Insurance होता है। तो क्या होता है कि बंदा गया आपका दूसरी कंपनी में और वहाँ पर उसने उसका कोई डेटा चोरी कर लिया या वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर दी, कोई मेल प्रैक्टिस, एरर, ओमिशन कर लिया, तो प्रोफेशनल लाइबिलिटी Insurance वहाँ पर बनता है। जैसे वेस्टर्न कंट्रीज़ में क्या होता है, डॉक्टर्स अगर कहीं पर कोई मर गया या किसी, हिंदुस्तान में तो आदमी के पेट में अगर कैंची छूट गई तो कोई फ़र्क नहीं है, बाद में फिर उसका ऑपरेशन होता है, कैंची निकाली जाती है, डॉक्टर साहब भगवान होते हैं, वहाँ उनको कोई कुछ नहीं कहता है। लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज़ में अगर नेग्लिजेंस होती है, मेडिकल नेग्लिजेंस होती है, कोई होती है, तो डॉक्टर का लाइसेंस फॉरफिट हो सकता है, उस पर प्रोफेशनल नेग्लिजेंस का केस किया जा सकता है। वहाँ क्रिमिनल लाइबिलिटी भी होती है और सिविल लाइबिलिटी भी होती है। तो ये सिविल लाइबिलिटी को कवर कर लेता है। क्रिमिनल लाइबिलिटी तो जेल हो गई, सिविल लाइबिलिटी पेक्यूनरी लाइबिलिटी होती है, पैसे की लाइबिलिटी होती है। अगर आप प्रोफेशनल काम करते वक्त अगर मान लिया सपोज कोई आप कोई एरर कर देते हो, ओमिशन कर देते हो या नेग्लिजेंस हो जाती है, तो उसको प्रोफेशनल लाइबिलिटी Insurance कवर करता है, एरर और एंड ओमिशन Insurance कवर करता है। तो अगर मान लिया सपोज कोई कंसल्टेंट है, तो वो मतलब कोई कॉर्पोरेट कॉन्ट्रैक्ट के लिए बिड कर रहा है, तो वो उसमें क्या होता है कि जनरली क्या होता है, ये बोला जाता है एरर और ओमिशन कवरेज लिया। वो इंडिया में स्टार्ट हो गया है, पर्टिकुलरली आउटसोर्सिंग कंपनीज में स्टार्ट हो गया। आउटसोर्सिंग कंपनीज अगर अच्छी कंपनीज को IBM, HCL को बंदे भेजती हैं, तो वो कहते हैं कि एक मिनिमम अमाउंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में लिखती हैं कि प्रोफेशनल लाइबिलिटी Insurance होना चाहिए।
तो वहाँ पर एरर और ओमिशन कवरेज होनी चाहिए। तो बेसिकली आज की डेट में कंप्यूटर वर्ल्ड में प्रोफेशनल इस Insurance का, प्रोफेशनल नेग्लिजेंस Insurance का, एरर एंड ओमिशन Insurance का काफ़ी यूज़ होने लग गया है, क्योंकि कंप्यूटर सिस्टम में प्रॉब्लम हो सकती है और वो वहाँ से डेटा चोरी हो सकता है। और अगर मान लीजिए गवर्नमेंट सर्विस कॉन्ट्रैक्ट्स हैं तो वो वहाँ पर भी रिक्वायरमेंट्स हो गई है, वेस्टर्न कंट्रीज़ में पर्टिकुलरली रिक्वायरमेंट हो गई है। तो हम कह सकते हैं कि ये प्रोफेशनल्स के लिए रिकमेंडेड है, लेकिन इसमें कंप्यूटर टेक्नीशियंस भी आते हैं, सिस्टम एनालिस्ट भी आते हैं, आजकल अकाउंटेंट्स भी के केस में भी ये लिया जा रहा है, लॉयर्स के रूप में भी लिया जा रहा है, कंसल्टेंट्स को भी लेना पड़ रहा है ये Insurance, क्योंकि आज की डेट में नेग्लिजेंस में पर्टिकुलरली वेस्टर्न कंट्रीज़ में आप पर केस डाला जा सकता है। इंडिया में ये धीरे धीरे आ रहा है, लेकिन क्योंकि कोर्ट हमारे उतने एफिशिएंट नहीं है, तो अगर मान लिया नेग्लिजेंस होगी तो कोई आपको सू करेगा तो दसियों साल लग जाएंगे। तो अभी इंडिया में उतना इसका चलन नहीं है, लेकिन धीरे धीरे आ रहा है। इसके बाद है एक्स्ट्रा इक्विपमेंट कवरेज। तो एक्स्ट्रा इक्विपमेंट कवरेज ये उस केस में लिया जाता है जहाँ पर कंपनी के कंप्यूटर इक्विपमेंट एडिक्वेटली कवर्ड नहीं है। तो कंपनी ऐसा कर सकती है, एक सेपरेट पॉलिसी ले सकती है, राइडर पॉलिसी या सेपरेट पॉलिसी ले सकती है उसको कवर करने के लिए। तो कह सकती है कि IS equipments अगर एक जनरलाइज पॉलिसी ले सकती है कि अगर मान लीजिए सपोज कोई फेलियर हुआ, और फेलियर किसकी वजह से हुआ, पावर सर्जेस की वजह से हुआ, शॉर्ट सर्किट्स की वजह से हुआ, कोई और रीज़न है, कोई और फोर्स है उसकी वजह से हुआ, जैसे कभी कभी आकाश से बिजली कड़क जाती है उसकी वजह से क्या हुआ। वैसे तो आजकल लाइटनिंग कंडक्टर्स वगैरह होते हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं, पर कोई किसी और फोर्स की वजह से हुआ और कंप्यूटर इक्विपमेंट ब्रेकडाउन हो गया, तो उसकी कवरेज, अगर उससे कोई लॉस हो गया तो उसकी कवरेज एक्स्ट्रा इक्विपमेंट कवरेज में आ जाती है। तो एक्स्ट्रा इक्विपमेंट कवरेज कहाँ पर ली जाती है? वहाँ पर ली जाती है जहाँ पर कंपनी के कंप्यूटर इक्विपमेंट्स की एडिक्वेट कवरेज नहीं है। तो data reconstruction policy insurance policy में क्या होता है, बेसिकली क्या होता है कि आप पहले हमने बोला था एक्स्ट्रा इक्विपमेंट कवरेज के बारे में, तो एक्स्ट्रा इक्विपमेंट कवरेज के बारे में IS equipment को कवर किया, डेटा रिकंस्ट्रक्शन में डेटा को हमने कवरेज दी। तो क्या होता है कि अगर मान लीजिए सपोज डेटा लॉस हो गया या डेटा में प्रॉब्लम आ गई, तो उसके रिकंस्ट्रक्शन में एक पर्टिकुलर कॉस्ट आती है, उस कॉस्ट को अंडरराइट करने के लिए Insurance पॉलिसी ली जाती है। लेकिन जनरली हिंदुस्तान में नहीं ली जाती है ये पॉलिसी, बहुत ज़्यादा नहीं का चलन नहीं है, वेस्टर्न कंट्रीज़ में है, लेकिन इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा आती है। अगर मान लीजिए सपोज कोई नेचुरल मैन मेड डिज़ास्टर हो गया और आप ये चाह रहे हो कि cost of reconstruction of data के लिए एक पॉलिसी ली जाए, मतलब डेटा के लिए भी पॉलिसी ली जाए, इक्विपमेंट के लिए तो आप ले ही रहे हो, फिर एक्स्ट्रा इक्विपमेंट कवरेज ले रहे हो, उसके बाद आप डेटा रिकंस्ट्रक्शन पॉलिसी ले रहे हो, तो डेटा के रिकंस्ट्रक्शन के लिए अगर आप पॉलिसी ले रहे हो तो वो हिंदुस्तान में उतना नहीं चल रहा है क्योंकि वो कॉस्ट प्रोहिबिटिव बहुत ज़्यादा होती है, कॉस्टली बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन हमारी स्टडी में दिया हुआ है तो इसलिए हम इसको पढ़ लेते हैं कि भाई ये जो है डेटा रिकंस्ट्रक्शन पॉलिसी है, मतलब इस टाइप की कोई पॉलिसी होती है आपको पता होना चाहिए। मतलब कि एक्स्ट्रा इक्विपमेंट कवरेज पॉलिसी होती है, प्रोफेशनल नेग्लिजेंस कवरेज पॉलिसी होती है, इक्विपमेंट कवरेज पॉलिसी होती है, तो कौन कौन सी पॉलिसीज़ होती हैं ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट कवरेज पॉलिसी होती है, स्पेशल इक्विपमेंट्स के लिए होती है। पर्टिकुलर इक्विपमेंट है या कोई पर्टिकुलर साइट पर इक्विपमेंट्स है, स्पेशल इक्विपमेंट्स रखे हुए हैं आपने, ऑफ साइट है आपकी, वहाँ डेटा बैकअप के लिए आपने एक सर्वर रखा हुआ है या कोई ऐसा स्पेशल इक्विपमेंट है तो वो स्टैंडर्ड कवरेज में फिट नहीं होता है या अनयूजुअल वे में यूज़ होता है। तो ये स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट में जैसे नेटवर्क एनालिसिस टूल्स हैं, दूसरे आइटम्स हैं, इन सब में ये पॉलिसी ली जाती है। तो ये पॉलिसी ऑफ साइट थेफ्ट्स या लॉस या डिस्ट्रक्शंस इनके लिए कवरेज देती है आपको। तो बेसिकली ये पॉलिसी भी इंडिया में उतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन ये पॉलिसी के बारे में आपको पता होना चाहिए कि स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट को कवर करने की पॉलिसी तो है ही है, एक्स्ट्रा इक्विपमेंट कवरेज की पॉलिसी है, उसके अलावा डेटा रिकंस्ट्रक्शन पॉलिसी अलग है, स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट कवरेज पॉलिसी अलग है। ये अलग अलग प्रोडक्ट्स हैं जो मार्केट में हैं, जो वेस्टर्न कंट्रीज़ में हैं और मोस्टली जो है इंडिया में अभी नहीं है। इसके अलावा वैल्यूएबल पेपर एंड रिकॉर्ड को भी पॉलिसी से कवर किया जा सकता है। हिंदुस्तान में क्या होता है, वैल्यूएबल पॉलिसी और उनको बॉक्स में रख दिया जाता है, लेकिन कई बार क्या होता है कि आप उनको Insurance करा लेते हो कि अगर डॉक्यूमेंट को रिक्रिएट करना है तो उसके लिए आप डॉक्यूमेंट को रिक्रिएट करने के लिए वैल्यूएबल पेपर्स अगर खो जाएं, रिकॉर्ड्स अगर खो जाएं, तो कई बार क्या होता है उनको रिक्रिएट करने में बहुत कॉस्ट आती है। फॉर एग्जांपल जैसे आपकी 12th की मार्कशीट खो जाए तो आप क्या करोगे कि CBSE board की है तो CBSE के ऑफिस में जाते हो, कई चक्कर लगाने पड़ते हैं और फिर वो बैक साइड बैक डेटा करता है, तो वो जो चीज़ें ईजीली आपको मिल जानी चाहिए वो बहुत डिफ़िकल्टी के साथ मिलती हैं। तो ये वैल्यूएबल पेपर एंड रिकॉर्ड्स जो है ये इनकी भी पॉलिसी होती है, टेलर मेड पॉलिसी होती है। वैसे इंडिया में आपको देखने को कमी मिलेगी। इसके बाद है फिडेलिटी कवरेज, ये इंडिया में काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। फिडेलिटी कवरेज क्या है कि आदमी की फिडेलिटी का कवरेज है, यानी आदमी की ईमानदारी का कवरेज है। अगर आदमी बेईमान हो गया तो उसकी फिडेलिटी खो गई, और फिडेलिटी खोने पर ये कवरेज होता है। ये पर्टिकुलरली ऐसा होता है कि आज की डेट में क्या है कि कैश डायरेक्टली आपका बैंक से आ जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि बैंक वाला ही आपको डायरेक्टली कैश दे देगा, मतलब कैश जो है आपको डिलीवर कर देगा ऑन डोर से। लेकिन पहले क्या होता था कि बंदे को बैंक जाना पड़ता था और फिर आना पड़ता था, तो वहाँ पर फिडेलिटी कवरेज की बहुत इम्पोर्टेंस थी, मतलब फिडेलिटी कवरेज होना बहुत ज़रूरी था वहाँ पर। वहाँ पर क्या होता है कि आपका अकाउंटेंट अगर बैंक गया, मालूम पड़ा 10 लाख रुपए निकालने और अचानक भाग गया, तो वहाँ पर उस Insurance कवर होना चाहिए, फिडेलिटी कवरेज होना बहुत ज़रूरी था। तो फिडेलिटी कवरेज क्या करता है, फिडेलिटी को कवर करता है। और ये अगर मान लिया कॉर्पोरेट एसेट लॉस हो गया है थेफ्ट की वजह से, फॉर्जरी की वजह से, फ्रॉड की वजह से, आपके कोई एम्प्लॉय ने थेफ्ट, फॉर्जरी, फ्रॉड कमिट कर दिया, तो जो है ये इसके लिए फिडेलिटी कवरेज लिया जाता है और पर्टिकुलरली फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में बहुत ज़्यादा लिया जाता है। तो एक और सिविल अथॉरिटी Insurance भी है। अगर मान लिया सपोज़ कोई डिज़ास्टर वगैरह हो गया, तो कई बार क्या होता है लोकल एडमिनिस्ट्रेशन और सिविल अथॉरिटी कड़क हो जाते हैं, तो वो आपको कई एरिया के एक्सेस नहीं देंगे सेफ्टी रीज़न की वजह से। तो उसकी वजह से क्या है आपको लॉस होता है, उस लॉस का ये कवरेज करता है सिविल अथॉरिटी Insurance पॉलिसी। बहुत रेयर है, वेस्टर्न वर्ल्ड में भी रेयर है, इंडिया में भी रेयर है। इंडिया में तो नए के बराबर है, लेकिन हमारी स्टडी इसको बता रही है क्योंकि हमारी स्टडी ने वहाँ से ये चीज़ें ले रखी हैं। पर ये स्टैंडर्डाइज पॉलिसी है और इनके बारे में आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद एक और चीज़ है मीडिया ट्रांजिट पॉलिसी। अगर मान लिया सपोज कोई मीडिया आप फिजिकली उसका शिपमेंट कर रहे हैं, भेज रहे हैं, मीडिया भेज रहे हैं, तो उसका लॉस, थेफ्ट या डैमेज हो जाए तो उसके लिए जो पॉलिसी होती है, जो रिजल्टिंग लॉस है, अगर कोई सर्विस डिस्ट्रप्शन हुआ या डेटा इंटेग्रिटी कॉम्प्रोमाइज़ हुई या प्राइवेसी कॉम्प्रोमाइज़ हुई, तो उसके लिए media transit insurance policy use की जाती है। पहले क्या होता था कि ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता था कि अगर मान लिया कोई डेटा है तो आज तो इलेक्ट्रॉनिकली डेटा ट्रांसफ़र हो जाता है। पहले क्या होता था कि आपके पास कंप्यूटर है तो कंप्यूटर से आपने फ्लॉपी में निकाला अपना डेटा और फिर हेड ऑफिस में गए और वो ट्रांजिट कर रहे हैं, आप मीडिया को ट्रांजिट कर रहे हैं, मतलब आपके हाथ में सीडी है या कोई और मीडिया है, उसको ट्रांजिट कर रहे हैं, मतलब आप एक ऑर्गेनाइजेशन से दूसरे, एक ब्रांच ऑफिस से ऑर्गेनाइजेशन तक ले जा रहे हैं या पर्टिकुलर एक जगह से दूसरी जगह तक ले जा रहे हैं, तो वो अगर खो गया और उसको डेटा को रिकंस्ट्रक्शन वगैरह करने में कोई पैसा लगा तो उसके लिए ये Insurance पॉलिसी है। तो ये अलग अलग टाइप की Insurance पॉलिसी है। कई पॉलिसी आपको लग रहा होगा बिजार Insurance पॉलिसीज़ हैं, जैसे media transit insurance policy, civil authority insurance policy, valuable paper records की Insurance लेना, specialised equipment coverage, specialised कवरेज तो होता है। तो ये कुछ बिजार लग रहे हैं, लग सकते हैं आपको, लेकिन ये बहुत रेयरली यूज़ होते हैं। जनरली फिडेलिटी कवरेज यूज़ हो जाता है, स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट कवरेज हो जाता है, डेटा रिकंस्ट्रक्शन बहुत रेयरली होता है, नए ना के बराबर है। इक्विपमेंट कवरेज होगा, एक्स्ट्रा इक्विपमेंट कवरेज भी होता है। तो बिजनेस इंटरप्शन या बिजनेस इनकम Insurance ये भी होता है, लेकिन इंडियन कंपनीज में बहुत कम होता है। एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस इंडियन कंपनी में बहुत होता है। तो इंडियन पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए तो प्रोफेशनल लायबिलिटी Insurance India में आ रहा है अब। इक्विपमेंट और फैसिलिटी Insurance India में है, फिडेलिटी Insurance India में है, और स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट कवरेज भी इंडिया में एक लेवल तक है। इसके अलावा बाकी जो Insurance पॉलिसी बोली वो पॉलिसी समझ लेना बहुत ज़रूरी है कि क्या क्या चीज़ इंश्योर हो सकती है, लेकिन जनरली क्या है कि वो पॉलिसीज़ इंडिया में अवेलेबल नहीं होती है। तो ये थी बेसिकली Insurance पॉलिसी। तो हमने ये पढ़ लिया Contingency Plan Development में कि पहले हम कंपोनेंट्स पढ़ लिए थे कि हमने ये पढ़ा था एक प्लान को हमने कई कंपोनेंट में डिवाइड किया था और कई कंपोनेंट को मिला के एक प्लान बनता है, ये हमने जाना था और मेजर कंपोनेंट्स के बारे में हमने पढ़ लिया था। फिर टाइप्स ऑफ प्लान्स के बारे में पढ़ लिया था, उसमें बिजनेस कंटिन्यूटी प्लान से, डिज़ास्टर रिकवरी प्लान से, IT contingency plan से, बाकी प्लान्स भी हमने पढ़ लिए थे। वो उसके बाद अब हम जो थे Insurance पढ़ रहे थे, क्योंकि सबसे पहले कंपोनेंट हुए, फिर आपने विभिन्न टाइप के कंपोनेंट टोटल होके प्लान बने, और प्लान भी कई टाइप के प्लान हो सकते हैं, उनको पढ़ लिया। उसके बाद फिर प्लान हो गया तो प्लान के अलावा Insurance भी लेते हो, तो Insurance हम पढ़ लेते हैं, Insurance हमने पढ़ा और डिफरेंट टाइप ऑफ Insurance पढ़ा, और हमने जाना था कि कुछ ही Insurance है जो इंडिया में यूज़ होते हैं, और जैसे प्रोफेशनल लाइबिलिटी Insurance India में आ रहा है, अभी आया नहीं। फिडेलिटी कवरेज इंडिया में आ चुका है, इक्विपमेंट का Insurance इंडिया में है, specialised equipment coverage rare condition में होता है पर होता है। और बाकी Insurance जैसे media transit, civil authority, valuable people record, data reconstruction, इनकी थ्योरेटिकल वैल्यू है, थ्योरेटिकली आप इनको समझ सकते हैं, इंडिया में उतना यूज्ड नहीं है। Thanks.